जो भी इस ब्रिज को पार कर दूसरी बिल्डिंग तक जाएगा, उसको इनाम में 100 करोर रुपे मिलेंगे। इस मौत के खेल को और मुश्किल बनाने के लिए उन्हें रेंगते हुए जाने की सक्त मनाई है। ऐसा करने पर उनको बिजली के जटके से मार दिया जाएगा। अब सिर्फ तीन लोग बचे हैं, लेकिन बारिश के कारण उनका संतुलन बिगड़ने लगा है। और अंत में कई मुश्किलों का सामना कर ये दोनों सफल हो जाते हैं। लेकिन तभी इन खेलों का आयोजक तेजी से खिड़की खोल उन्हें गिरा देता है। काईजी किसी तरह अपनी जान बचा लेता है और उसकी बहादूरी की सराहना करते हुए उसे उसका इनाम मिल जाता है।